दोस्तों, जापान की कंपनी टोयोटा की गाड़ियों का कोई जोड़ नहीं है और अब जापानी कंपनी टोयोटा ने अपनी नई सब कॉम्पैक्ट SUV RAIZE को कुछ समय पहले ही लॉन्च कर दिया था। चार मीटर से छोटी इस SUV को फ़िलहाल जापान में लॉन्च किया गया है और अभी सबसे बड़ी खुशखबरी ये आ रही है कि कंपनी इसे इसी साल भारत में लॉन्च कर देगी और ये कार चार वेरिएंट्स में आएगी, यानी कि एक्स, एस, डी और जेड। इसमें फ्रंट व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव दोनों के ही ऑप्शंस आपको मिलेंगे। तो आइए जानते हैं इस कार के बारे में पूरी जानकारी। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Real Auto News को Subscribe कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इससे आपको आगे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएँगी। वेल, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की। तो कार के केबिन में एलईडी डिजिटल स्पीडोमीटर और 7 इंच का टीएफटी कलर एलसीडी डिस्प्ले दिया गया है, जो कि स्मार्ट डिवाइस लिंक और एप्पल कारप्ले से लैस है। अगर इसके एक्सटीरियर की हम बात करें तो कार की डिज़ाइन काफ़ी अग्रेसिव है और इस SUV में all LED headlamps, sleek grille और लार्ज एयर डैम दिए गए हैं, जिसमें 17 इंच के अलॉय व्हील्स भी आपको मिलेंगे। और आपको मैं बता दूँ कि इसमें टेल लैम्प्स बड़े साइज़ के आपको मिलेंगे। हाइट की बात करें तो इस कार की लंबाई तीन हजार नौ सौ पंचानवे एम एम और चौड़ाई सोलह सौ पंचानवे एम एम मिलेगी। कार का व्हील बेस पच्चीस सौ पच्चीस एम एम है। इस सब कॉम्पैक्ट SUV का प्रोडक्शन टोयोटा के मालिकाना हक वाली कंपनी दाइहत्सु ने किया है। पावर और माइलेज के बारे में भी अब जान लेते हैं इसके। तो TOYOTA RAIZE में एक लीटर का one K R wet turbo engine दिया गया है। ये इंजन 6000 आरपीएम पर 98 पीएस की पावर और 2400 से 4000 आरपीएम पर 140 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इस कार में डीसीवीटी यानी कि dual mode continuously variable transmission दिया गया है, जो कि किसी भी टोयोटा कार में पहली बार आपको दिया जा रहा है। सुरक्षा की दृष्टि से इस कार में adaptive cruise control, all speed tracking features दिए गए हैं। इसके अलावा इसमें क्रैश अवॉइडिंग ब्रेकिंग फंक्शन और e smart assist safety features भी दिए गए हैं। माइलेज की अगर हम बात करें तो रेज के फ्रंट व्हील ड्राइव वेरिएंट का माइलेज 18.6 किलोमीटर पर लीटर और ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट का माइलेज 23 किलोमीटर पर लीटर बताया जा रहा है। और अब बात कर लेते हैं आपके फेवरेट सेगमेंट यानी कि कीमत के बारे में। तो भारत में इस सस्ती SUV की शुरुआती कीमत दो लाख नब्बे हजार से शुरू होगी, जो कि पांच लाख तक जा सकती है। तो कैसी लगी आपको ये गाड़ी हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि भारतीय बाजार में लॉन्च होने के बाद TOYOTA RAIZE का सीधा मुकाबला Maruti Suzuki Brezza, Hyundai Creta और किया सेल्टोस से होगी। तो आप इसे किससे कंपेयर कर रहे हैं और आपको ये गाड़ी कैसी लग रही है, कौन सा फीचर इसका आपको ज्यादा पसंद आया है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। धन्यवाद।